हेलो फ्रेंड्स राम राम सभी को कैसे हो आप सब उमिद करती हूं सभी बहुती ज़्यादा जहूंगे और हम सब भी ठीक हैं स्वागत है आपका फिर से एक नए व्लोग बे और आज 21 तारी वुद्वार हो गया और आज योगा डे है तो आप सभी को हैप्टी योगा डे और यह बता न किस ने आज सुगह सुगह योगा किया है और हम भी है न योगा करने के लिए यह उठे थी आज जल्दी उठ गए आँटी ने तल ही बता दे थी कि कल पारग में चलेंगे सौरी कट्थे होती योगा करके आएंगे तो हमने सोचा चलो योगा डे बना लेते हैं उठ तो गए लेकिन बारिश शुरू हो गई और जब मुठे ना तब तो दिरे दिरे बारिश हो रही थी लेकिन अभी तेज ब अब तो पारिश में तो जाया ही न जाएगा तो सोच रेगर पेई खोड़ा कर ले पारिश शुरू हो गई कि थंड़ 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 अवा चलेंटी बारिश आ रही है तेज बारिश आगी वही थेखना बड़ी अमोसम हो रखा है कि चलो कोई बात नहीं पारक नहीं गए तो यहां बैठके योगा कर लेंगे पर योगा डियमन रहेंगे ज़रूर चाहिए थोड़ा बोड़ आंटी जी क्या हुआ अंटी भी आ गई है योगा करन जाओ थे बारिश ने कर दिया काम है यह तो क्या हुआ आँटी उपर भी तो बार बारिशी हो रही होगी आजाओ दी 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 फरसे देख रही है योगा करने जाओ थे सुबह सुबह अप्पी योगा डे यह तो बोली देवां यह प्लानी इम्नाजी सरी फैल करती राम जी तो के रखे फैल करते है पर मोसम बहुत अच्छा करती हैं ना किती अच्य वाचल रही है ना ला रांटी तो पुड़ा देख़्ा रहत तो नहीं को आरा रहत है पारक में तो कोई नी होगा विजाली होंगे अब बारिस में तो कोई नहीं होगा बारिस में पांच बजे चलना था पांच बजे आज पांच बजे जाते ना तो जाता और मैं भी पांच बजे की उठ रही हूँ और बता देते ना पांच बजे में तो उठ गी थी पांच बजे नूबेर अच बारिस आओगी तर अपलान फेलो होगा पारक तो गए पर मोसम इतना अच्छा हो रखा ना दरवाजे खोल दा ठंडी अवा तो वाजे इंदा है पारक जाना तो अमारे कैंसे अवा तो खाले पिछे रहा दरवाजा कोल देती इतनी थंडी अवा चाजरी है अद्टनल सिंगर टिखा है अपलिवा तो यह सब्सक्राइबिस थमेंटेबिभा सब्सक्राइब्स प्राइब कोनल कोना पड़ी आफ इस बार गाने विर डाइटिंग पचर मैंसा फिह प्रत्रेंक नाक्य आउन्चरी पिछ भी शुल्सक्राइबिसना जाना फिदल वारिस कितनी तेज होगी है अप तो चेल दोय है पर जाे मर्के माननेंगे । दर्वता करकेके अपना यूगता। कि पकी जा गई तो दोनों लग गई है योगा करने योगडे मनाने बार तो बारीश और यह नहीं तो पराका प्रोग्राम उगया गया चैंसल तो अंजुदीदी भी हैं यही आ गई थी तो ओल में मैट बिचा के लग गई हैं दोनों तो पहले तो ओं का उचारण किया फिर कपालबाती अनु अनूलॉम विलॉम और तितली आस्टनं तो यह दो हों करने तो यह यांनिक से ब मेसे रोज कर लेना चारचिंग है। यह जलुत कर लेना », इसाथ सबस्साद चाहिए अधम क्यारेने हिसे आधक्युषाइं. कभी उठा नहीं जाता, फिर उठते ही कामों में लग जाते हैं, तो टाइम नहीं लग बाता फिर रेडी होई पारत में जाने के लिए फिर सक streaming वारिस आगए, एक बार रुख गई कि थोड़ी थोड़ी अब भी भी बारिस तो रही है उपर आ गई मच्छत पे बिल्कुल सबसे उपर मैं सोचा खुले में करना चीए थोड़ा बहुती होगा तो मैं यह आ करके जाओंगी हलकेल की बारिस हो रही है तो बारिस में भी ना लूँगी और योगा भी कर लूँगी मम्मी और अजुदीदी ने तो निच्चे कर लिया तो मैंने सच में थोड़ा सा उपर गर क्या आती हूँ और मैंने अपना मैट लेके आगई मैट में भी चा लिया है तो थोड़ा सा योगा यहां करूंगी ना ना तो है इस चलो बारिस में भीग लेते हैं और थोड़ा सा योगा भी हो जाएगा खुले खुले में तो मैं छत पर ही आगे अपना फोन लेके फोन को डखना पड़ेगा नहीं तो भीग जाएगा सारा चलो भी करते हैं योगा और अभी मैं भी लग गई हूँ योगा करने ठंडी ठंडी हवा और दीमी धीमी थोड़ी थोड़ी बारिस आरी है तो उसमें बहुत ही अच्छा लग रहा था वैसे तो मैंने जब शुरू किया ना तब थोड़ी थोड़ी बारिस आरी दी लेकिन बाद में इतनी तेज बारि पर बारिस आ गई फिर विमने शुर्य नम्सकार किया था उसके वी कई पर चलो इतने तो करें योगडे तो मन नहीं गया कि मैं मैं ने निच्चे कर लिया था मैं रहे थी मैं सोच रही थी खुले आसमान खुले अरिये में करके आउंगी ताजी ताजी अवामे तो सारी भीग गई हो और मेरा मन भीग लेकिन अभी काम करना है क्योंकि लेट हो सुमित निचले मैं कहरी दिन को चलो मेरे साथ पर अच्छा हुआ निचले में तो यह बीग जाते मैं तो बीग नहीं थी और मैंने स्पेसल योगा डे के लिए अभी सुबही कपड़े पैंने थे वाइट टीशिट पैंने तो मैंने सुचा वाइट और ब्लैक लोग टीशिट तब योगा करूंगी पारग में जाके लेकिन वह तो नहीं पाया पर कपड़े पैनने थे योगा के लिए तो यह तो करना ही कहां था चैक कैसे भी करना हो तो आज मैंने बारिष में खाएंगे तो उसी के लिए ब्रेड लेने जाने हो अब तक बारिस में रुखती है दीरे हो गई जब में उपर गई थी जब बहुत तेज थी लेकिन अभी दीरे हो गई आज तो पूरा दील जड़ लगा के रखेगा रामबिर को ऐसा लग रहा है पूरा दील बारिस हो गई मोटे मोटे प्याद छाट के छोटे तो पिछली बार बहुत सारे लेगी थी मैं और दो किलो ये आम कर दे चूसन वाले और एक किलो खीरा कर दे और अलू कैसे दिये दो किलो आलू कर दे दो किलो आम तोल दे ये वाले चोटो चूसने वाले बड़ी ऐसे और दुकान पे जब मैं ब्रेड लेने गई न तम मेरे को याद आया कि खीरे भी खतम हो रखें तो फिर मैं सबजी भी लेने गई लेने गई थी तो खीरे ही खीरे पर बहुत सारी चीज़े ले आई क्योंकि थोड़ी थोड़ी चीज़े रही थी आलू प्याज ये भी से काटके भरके नहीं बना रही हूं तो बस अभी फटा फट नास्ता बना लेती हूं और इस वौलो का यह हैं और अट कर लेते हैं और मिलते हैं आगे एक और नए विलोग में तब तक के लिए बाई-बाई टेक केर वीडियो देखते रहे न और पसंद आए तो लाइक